Hello and welcome to the Fiverr for beginners series. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि fiverr पे हम कैसे ऑर्डर ले सकते हैं, custom offer हम कैसे सेंड करते हैं, order delivery का क्या प्रोसेस है, कैसे हम through out the order buyer से कम्युनिकेशन करके सब कुछ क्लियर कर सकते हैं और इन दी एंड कैसे हम फाइव स्टार रिव्यूज लेके ऑर्डर कंप्लीट कर सकते हैं। क्योंकि काफी freelancers को पता नहीं होता है कि हमने कैसे क्लाइंट को डील करना है, कैसे कम्युनिकेशन करनी है और कैसे सब फाइल्स को डिलीवर करके ऑर्डर कंप्लीट करना है। लेकिन इस वीडियो से आपकी ये सारी कंफ्यूजन दूर होने वाली है, तो चलें शुरू करते हैं। मोस्टली जब कोई क्लाइंट आपकी सर्विस में इंटरेस्टेड होता है तो वो पहले आपको मैसेज करके कंफर्म करता है कि क्या वाकई आप उसका काम कर पाओगे या फिर नहीं, और यहाँ पे प्रॉपर कम्युनिकेशन करके बायर को कन्वर्ट करना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि fiverr सिलेक्ट बायर्स कौन से होते हैं। ऐसे बायर्स जिन्होंने टेन प्लस ऑर्डर्स fiverr पे कंप्लीट किए हों और एटलीस्ट फाइव हंड्रेड डॉलर स्पेंड किए हों, उनको fiverr एक बैच देता है और उसको कहते हैं fiverr सिलेक्ट बायर्स, क्योंकि fiverr के अकॉर्डिंग वो लॉयल और ट्रस्टेड बायर्स होते हैं और fiverr उनको काफी इंपॉर्टेंस देता है। जब भी कोई बायर आपको मैसेज करता है तो अगर उसके साथ ये क्राउन जैसा बैच भी होगा तो आप समझ सकते हैं कि ये fiverr सिलेक्ट बायर है। और अगर आप इन बायर्स को क्वालिटी वर्क डिलीवर करोगे तो बहुत ज्यादा चांसेस रहेंगे कि ये बाद में भी आपको ऑर्डर दें। अच्छा, तो ये क्लाइंट भी fiverr सिलेक्ट बायर था और इसने मुझे मैसेज किया था कि उसको मेरा आर्ट वर्क अच्छा लगा है और उसको वेक्टर ट्रेसिंग की सर्विस चाहिए। पहले तो वही मेरा ऑटो रिप्लाई उसको चला गया जो कि मैंने ऑलरेडी सेटअप करके रखा हुआ है, और उसके एक मिनट बाद ही मैंने उसको पर्सनलाइज्ड रिस्पॉन्स भी दे दिया। मैंने उसको अपने फर्स्ट मैसेज में बोला कि वेलकम टू माय गिग और मैं डेफिनेटली वेक्टर ट्रेसिंग की सर्विस भी ऑफर कर सकता हूँ क्योंकि इसमें मेरा एक्सपीरियंस है। और देन उससे पूछा कि वो लोगो वगैरह दिखाए जिसको कि उसने वेक्टर में कन्वर्ट करवाना है ताकि मैं कम्प्लेक्सिटी के अकॉर्डिंग उसको प्राइस दे सकूं। फिर उसने मुझे ये लोगो सेंड किया और बताया कि इसकी क्वालिटी लो है और उसको अब ब्लैक कलर में वेक्टर फाइल चाहिए। ये सब बताने का मकसद मेरा सिर्फ ये है ताकि आपको आइडिया हो कि कैसे हम बाहर से कम्युनिकेशन कर सकते हैं और बिना कोई फालतू बात किए हम कैसे सब कुछ क्लियर करके ऑर्डर ले सकते हैं। अच्छा, तो मैंने फिर उसको रिस्पॉन्स दिया कि बिल्कुल क्वालिटी तो लो है लेकिन इसको मैं हाई क्वालिटी में कन्वर्ट कर दूंगा विद ब्लैक कलर और मैं जस्ट इसके टेन डॉलर्स चार्ज करूंगा क्योंकि ये लोगो सिंपल सा था और इतनी ज्यादा इसमें डिटेल्स नहीं थी। उसको फर्दर कन्विंस करने के लिए मैंने ये भी कहा कि ये बहुत ही जल्दी मैं कंप्लीट कर दूंगा और उसको ज्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा। लास्ट में मैंने उससे पूछा कि उसको फाइनल डिलीवरी में कौन सी फाइल चाहिए, क्योंकि इससे हमें आइडिया हो जाता है कि हमें किस सॉफ्टवेयर पे काम करना है और क्लाइंट की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। फिर क्लाइंट ने मुझे बताया कि उसको पीएनजी, जेपीजी और वेक्टर फाइल चाहिए। मैंने कहा कि ठीक है, समझ गया। और देन उसको पूछा कि क्या कुछ और इन्फॉर्मेशन है जो कि वो ऐड करना चाहता है। उसने पूछा कि आपका बेसिक पैकेज ही फिफ्टीन डॉलर से स्टार्ट हो रहा है तो टेन डॉलर्स का ऑर्डर कैसे प्लेस करें। तो उसके लिए हमें भेजनी पड़ेगी custom offer. काफी न्यू सेलर्स को ये भी नहीं पता होता है कि custom offer कैसे सेंड करनी है, तो अभी हम ये भी देख लेते हैं कि custom offer में क्या क्या ऑप्शंस हमें मिलते हैं और कैसे हम custom offer सेंड कर सकते हैं। Custom offer सेंड करने के लिए आप यहाँ क्लिक करेंगे क्रिएट एन ऑफर। इसके बाद आपकी सारी गिग्स यहाँ पे शो होना शुरू हो जाएंगी, जिसमें से आप कोई भी गिग चूज कर सकते हो जिस पे कि आप ये ऑर्डर लेना चाहते हो। इस तरह आपने अपने गिग्स में से वो गिग सिलेक्ट कर लेनी है और देन यहाँ अब आपने अपनी ऑफर को डिस्क्राइब करना है कि इसमें क्या क्या इंक्लूडेड है।
जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि हमने लोगो को वेक्टर में कन्वर्ट करना है और डिलीवरी फाइल्स में हमने AI source file, transparent PNG और जेपीजी फाइल्स को इंक्लूड करना है। और लास्ट में मैं एक्स्ट्रा फास्ट डिलीवरी भी लिख देता हूँ, जिससे कि क्लाइंट ज्यादा कन्विंस होगा और क्लाइंट को पता चलेगा कि हमने बहुत ही जल्दी इस ऑर्डर को डिलीवर करना है। ये सब लिखने के बाद हमने यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि हम इस custom offer में कितनी रिवीजन्स देंगे। रिवीजन्स का मतलब है कि कितनी बार वो चेंजेस की डिमांड कर सकता है। उसके बाद हम यहाँ पे चूज कर सकते हैं कि कितने दिन में हम ये सब कुछ डिलीवर करेंगे। ये सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे लिखेंगे अपनी custom offer की प्राइस कि ये सब प्रोवाइड करने के लिए आप कितने चार्ज करोगे। इसके नीचे आपको ये भी दिख रहा होगा ऐड कूपन। अगर आप सेलर प्लस मेंबर होगे तो आप बायर को कूपन या फिर डिस्काउंट भी ऑफर कर सकते हो ताकि वो उसका भी फायदा उठाए। अगर आप चाहते हो कि ये ऑफर जस्ट कुछ टाइम तक रहे और अगर क्लाइंट ऑर्डर ना करे तो ये ऑफर एक्सपायर हो जाए, तो आप ऑफर एक्सपायर्स इनको चेक करेंगे और यहाँ पे डे सिलेक्ट करेंगे कि ये ऑफर कितने दिन बाद एक्सपायर हो जाएगी। इसके नीचे है रिक्वेस्ट फॉर रिक्वायरमेंट्स। जैसे कि आपने गिग बनाते वक्त रिक्वायरमेंट्स का पेज सेटअप किया होगा, तो अगर आप इस ऑप्शन को चेक करेंगे तो आप क्लाइंट से वो सब कुछ रिक्वेस्ट कर सकते हो कि वो उन सब रिक्वायरमेंट्स को भी सबमिट करे। अगर आप इसको चेक नहीं रखोगे तो बिना रिक्वायरमेंट सबमिट करे क्लाइंट आपको ऑर्डर दे सकता है और आपको कोई भी रिक्वायरमेंट्स मिलेंगी नहीं। इसके बाद आप नीचे अपनी सर्विस के रिलेटेड कुछ और डिलीवरेबल सिलेक्ट कर सकते हो, जिससे कि बायर को भी पता चलेगा कि आप इसमें क्या-क्या ऑफर कर रहे हो। ये सब करने के बाद आपने सेंड ऑफर पे क्लिक कर देना है और इस तरह आपकी ऑफर बायर को सेंड हो जाएगी। अगर बायर इस ऑफर को एक्सेप्ट करके ऑर्डर प्लेस कर देगा तो यहाँ लिखा आ जाएगा ऑफर एक्सेप्टेड, और अगर वो कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देगा तो यहाँ लिखा रहेगा विड्रॉ ऑफर, जिस पे क्लिक करके आप उस ऑफर को वहीं पे खत्म कर सकते हो। अच्छा, तो वापस आते हैं ऑर्डर प्रोसेस पे। मैंने भी क्लाइंट को custom offer भेजी और गाइड किया कि इसके थ्रू वो ऑर्डर कर सकता है। उसने फिर ऑफर एक्सेप्ट करके ऑर्डर प्लेस कर दिया। अब अगर हम क्लिक करेंगे व्यू ऑर्डर पे तो ये डायरेक्टली हमें ऑर्डर पेज पे ले जाएगा। यहाँ आप इस पार्ट में देख सकते हैं कि डिलीवरी में कितना टाइम बाकी है। अच्छा, तो इसके अलावा आप यहाँ पे इनबॉक्स कन्वर्सेशन, ऑर्डर डिटेल्स और बाकी कुछ और इंफॉर्मेशन भी देख सकते हो। जैसे ही क्लाइंट ने ऑर्डर प्लेस किया तो मैंने उसको प्रॉपर एक रिस्पॉन्स दिया जिसमें कि मैंने सब कुछ क्लियर किया कि वो क्या एक्सपेक्ट कर सकता है और मुझे उससे क्या चाहिए होगा। इस सब के बाद अगर आपका क्लाइंट कुछ एक्स्ट्रा डिमांड करता है या फिर आप order cancel करवाना चाहते हो तो आप नीचे रेजोल्यूशन सेंटर पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपने ऑर्डर कैंसिलेशन का रीजन सेलेक्ट करना है और नीचे आप बायर के लिए कोई भी मैसेज छोड़ सकते हो कि क्यों आप order cancel कर रहे हो। लेकिन जितना हो सके आपने ऑर्डर कैंसिलेशन को अवॉइड ही करना है, because उससे आपकी अर्निंग भी जाएगी, ऑर्डर कंप्लीशन रेट भी इफेक्ट होगा, सक्सेस स्कोर पे नेगेटिव इंपैक्ट भी आएगा और अल्टीमेटली आपकी गिग विजिबिलिटी भी अफेक्ट होगी। अगर आप order cancel करने के बजाय ज्यादा टाइम लेना चाहते हो तो आप यहाँ से डिलीवरी टाइम एक्सटेंड करने के लिए रिक्वेस्ट भी कर सकते हो, जिसको अगर बायर अप्रूव करेगा तो order delivery टाइम एक्सटेंड हो जाएगा।
डिलीवरी टाइम एक्सटेंड करने के लिए आपने यहाँ पे डेट सेलेक्ट करनी है कि अब आप कौन सी डेट में डिलीवरी करोगे, और फिर आपको यहाँ पे estimated new delivery time show होना शुरू हो जाएगा। नीचे आप बायर के लिए मैसेज भी छोड़ सकते हो जिसमें कि आप एक्सप्लेन कर सकते हो कि आप क्यों डिलीवरी टाइम एक्सटेंड करना चाहते हो। अच्छा, तो अब देखते हैं फाइनली हमने ऑर्डर डिलीवर कैसे करना है। उसके लिए हम इस बटन पे क्लिक करेंगे डिलीवर नाउ, फिर इस तरह का एक पॉपअप ओपन हो जाएगा। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी फाइनल डिलीवरी करने के लिए एक मैसेज टेम्पलेट बना के रखा हुआ है जिसमें कि मैं ऑर्डर के रिलेटेड सब कुछ एक्सप्लेन करता हूँ और इन दी एंड बायर को फीडबैक के लिए भी कहता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करके फाइनल डिलीवरी मैसेज टेम्पलेट को यहाँ पे ऐड करता हूँ और इस मैसेज में मुझे इस ऑर्डर के रिलेटेड जो भी चेंजेस करने होंगे वो सब मैं कर लेता हूँ, क्योंकि हर ऑर्डर में हमने डिफरेंट चीजें डिलीवर करनी होती हैं तो कुछ डिटेल्स हमें हर दफा चेंज ही करनी पड़ती हैं। अगर आप सोच रहे हो कि ये सब टेम्पलेट्स आपको कहाँ से मिलेंगे तो इस वीडियो में मैंने ये सब कुछ एक्सप्लेन किया है और वहीं आपको ये सब टेम्पलेट्स भी मिल जाएंगे। जैसे कि मैं बायर के लिए पर्सनलाइज्ड और डिटेल्ड डिलीवरी मैसेज बना लेता हूँ और उसके बाद हम अपनी वर्क फाइल्स भी डिलीवर करेंगे। क्योंकि हमने अपनी कस्टम ऑफर में सोर्स फाइल भी सिलेक्ट किया था तो इसीलिए यहाँ पे हमारे पास अपलोड वर्क और अपलोड सोर्स फाइल ये दोनों हमें अलग अलग बटन शो हो रहे हैं। पहले हम जेपीजी और पीएनजी फाइल्स को अपलोड कर लेते हैं, तो उसके लिए मैं क्लिक करूंगा अपलोड वर्क और फिर मैं जेपीजी और पीएनजी दोनों को वन बाय वन यहाँ पे अपलोड कर देता हूँ। जैसे ये अपलोड हो जाएंगी तो इसके बाद हम क्लिक करेंगे अपलोड सोर्स फाइल और देन हम सोर्स फाइल को भी अपलोड कर देते हैं। जैसा कि आप देख रहे हो कि यहाँ पे हमने सब फाइल्स को अपलोड कर दिया है। लास्ट में आपने सिलेक्ट करना होता है कि अपने पोर्टफोलियो में आप कौन सी पिक्चर शो करवाना चाहते हो। आप जब भी कोई ऑर्डर डिलीवर करते हैं तो उसमें आप अपने लाइव पोर्टफोलियो में ऐड करने के लिए एक अलग सी पिक्चर भी बना सकते हो, जिसको कि अगर बायर अप्रूव करेगा तो वो आपके लाइव पोर्टफोलियो में भी शो होना शुरू हो जाएगी as an additional gig image. जैसे कि आपको समझाने के लिए इस पे मैं ये एक इमेज अपलोड कर देता हूँ और यहाँ एरो से आप सिलेक्ट कर सकते हो कि आप अपने गैलरी सैंपल में कौन सी इमेज को ऐड करना चाहते हो। आपने अपनी पोर्टफोलियो इमेज को यहीं से सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपने डिलीवर पे क्लिक कर देना है। इस तरह हमारी तरफ से ऑर्डर डिलीवर हो जाएगा और अब क्लाइंट के पास कुछ ऑप्शंस होंगे। एक्चुअली ये वीडियो काफी लंबी हो रही है तो इंशाल्लाह बाकी का प्रोसेस जैसे कि क्लाइंट के पास कौन से ऑप्शंस होते हैं और कैसे हमें रिव्यू मिलता है ये सब मैं नेक्स्ट पार्ट में जरूर शेयर कर दूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ऑन कर लें ताकि आपको नेक्स्ट आने वाली वीडियोस भी मिलती रहे। और अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन या फिर कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें और इंशाल्लाह मैं आपको जरूर आंसर करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।